हेलो माइ फ्रेंड्स होपी आ डूइन फेंटास्टिक आज की वीडियो में आपके लिए दो फेमस माइक के भीत में कंपैरेजन करूंगा एक तो है हमारा यह रॉड का वीडियो माइक्रो और दूसरा है यह हमारा बोया का बी वाई एम वन अगर हम बहार से देखें तो देख करें गाइस तो यह लगबग 5500 रुपया तक मिलता है मार्केट में वहीं पर अगर हम बोया बीवाई एम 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 वन की बात करें तो वह 1500 रुपय के रहें में आ जाता है तो यार 5500 मतलब जितने में यह एक आएगा हो अतने में यह तीन आ यह तो अब सबसे पहला सवाल हमा चलिए अबने ही पर अब क्यांति में मिली है तो यह वीडियोगों के लिए बहुत हेलबोल हो सकती है क्योंकि आज की वीडियों हो आप उन दॉन माइक करके को क्वालिटी अबे और दोने के स्ट्रोंग पॉइंट और वीट पॉइंट के बारे में बात करेंगे इन दोनो म माइक्स के ही जो Amazon के लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में है आप चाहें तो वहां पे चेक आउट कर सकते हैं और वहां से खरीद भी सकते हैं इन दोनों माइक्स को तो चलिए अपनी वीडियो शुरू करते हैं लेट्स गो तो फैट मलती है जो आपके केमरा से चल जाता है लेकिन उसके अलग से केबल खरीक नहीं पड़ती है जो कि लगबग 1200 रुपे के रेंज की होती है वहीं पर अगर हम बोया बीवाई एमान की बात करें तो उसमें हम वो ये माइक, ये डेट केट साथ में आपकी एक कैमरा केबल और एक मोबाईल केबल प्लस एक ये पाउच भी आता है तो अगर वैल्यू फ़र मनी एक स्टेंट पॉंच चा बात करें तो बोया में हमको जादा वैल्यू पर मनी मिल रहा है तो वी समाम भी ज्यादा मिल रहा है, राइट हमको कोई एक्स्टरा केबल ने खरीब नहीं है आप बस माई खरीदे और आप तुरंत अपने मोबाईल से या कैमरे से कनेकर सकते हैं क्सक्ट्षन क्वालिटी की बात करें गयाँ तो जैसा कि बैने आपको सुनून बताया था tripod mount जो होता है यह दोनों के different rod में a different mount है और bowya में different mount है तो अब चलते हैं और audio test करते हैं और देखते हैं कि यह audio test में कैसे perform करता है तो पहले स्टार्ट करते हैं नोर हिसाम 123 माइक टेस्टिंग 123 13 तो 123 माईक टेस्टिंग गरें ऑगर वैसे सुन रहा हूं तो मेरे को जादा फर्क नहीं पता लग रहा है ROID में मेरे को एक ही drawback लगा लगा वह इसका price क्योंकि अगर हम BOYA से compare करें तो ROID का 3 मुनरा price है और BOYA मेरे को एक ही drawback लगा वह आफ का shock mount जिस पे यह mic को आप mount करते है ना इसकी बात कर रहा हूं यह मेरे को असल रखता है कि ROID का ज़्यादा अच्छा काम करता है बोया के में क्या है कि अगर आप लगाएंगे और आपका हाठ टाच होगा किसी चीज से तीगे या हली से हवा चलेगी तो यह एक अजीब सी आवाज निगालता है जो कि आपके आडियो खराब कर सकती है मैं आपको यह आवाज सुनाता हूँ तो मेरे साब से गाइज मेरे रिकमेंटेशन यह है कि अगर आपके पास बहुत अच्छा अच्छा बजट है ठीक है और आप कॉलिटी में बिल्कुल भी सेक्टिवाइज नहीं करना चाहते हैं तो मैं कहूंगा कि आप रोट के साथ जा सकते हैं क्योंकि रोट एक इंटमनेश अच्छा ब्राइंट है बहुत ही बड़िया ब्राइंट है पूरी दुनियावा फेमस है और उनके प्रोड़क्ट एवन क्वाइटी होते हैं और शॉक मांट तो आपने देखी लिए कि इतना अच्छा काम करता ही करता है लेकिन अगर आपके पास बजट की कमी है पैसे की क करनी है और आप अभी स्टार्ट कर रहे हैं लेकिन फिर भी आप बेटर कॉलिटी चाहते हैं तो मैं आपको बोलुआ कि आप बोया के साथ जा सकते हैं बस आपको थोड़ा तो ध्यान करना पड़ेगा कि यह माइक हिलेना यह अच्छा सा टाइट रहे अगर हम इस माइक को क कर सकते हैं यह मेरा प्रोफाइल है आप यहां पर आपको फॉलो करी है और बहुत ही जंदी है आपसे अपले वीडियो को लेकर मिलूं लाइस तिल अटाइम है अब फॉन इंजॉय और दाइम सी यह जों जाहिंग बाई